जॉब करते करते Japanese language को सीखना या इनफैक्ट किसी और भी कोर्स को सीखना, उसको फॉलो करके अपने आप को सक्सेसफुली उसको कंप्लीट करके दूसरी जॉब को ज्वाइन कर पाना, उस कोर्स से रिलेटेड जॉब को ज्वाइन कर पाना काफ़ी टफ होता है, काफ़ी मुश्किल होता है। या फिर मैं कहूँगा कि अगर अनगाइडेड इन्फॉर्मेशन है आपके पास या अनस्ट्रक्चर्ड वे है पढ़ने का तो इम्पॉसिबल ही होता है। तो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Japanese language अगर आपका टारगेट है सीखना और सीख के जॉब करना, तो किस तरह से आप अपनी एग्जिस्टिंग जॉब को, जो कि हो सकता है Japanese language से रिलेटेड जॉब हो या फिर Japanese language से कोई लेना देना ना हो, तो आप कैसे Japanese language को सीख सकते हैं और सक्सेसफुली अपने करियर को शिफ्ट कर सकते हैं Japanese language की तरफ, जिसमें काफ़ी अच्छी सैलरीज होती है, काफ़ी अच्छा स्कोप होता है ग्रोथ का, जो कि मैंने काफ़ी एक्सप्लेन किया है अपने पिछले videos के अंदर, वो भी ज़रूर देखिएगा। तो वो कैसे किया जाए, आइए इस वीडियो में हम सीखेंगे। Welcome to Nihongo Max, मेरा नाम है रवि, चलिए शुरू करते हैं। टिप नंबर वन, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे मैं कहूँगा पहला पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप सोचिए कि अगर आप भगवान ना करे कोई बीमारी हो या कोई चोट लग जाए तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं, तो डॉक्टर जब आपको इलाज करता है और उसकी दवाई देता है तो आप डॉक्टर से ये नहीं पूछते कि मैं ये एक गोली एक बार में ही क्यों खानी है, मैं दस गोलियां क्यों ना खा लूँ, आज ही क्यों ना ठीक हो जाऊँ, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब कि आप एक प्रोफेशनल जगह पर जाते हैं, जैसे कंपनीज, बड़ी-बड़ी कंपनीज अपना जो आ, काम है जिस पर वो पूरी तरह से फोकस नहीं कर पाती, पूरा मतलब डिस्ट्रैक्शन हो जाएगा उनको अगर, तो वो उसको आउटसोर्स कर देती है किसी छोटी ऐसी कंपनी को जिसका वही काम है, ठीक है, जिसमें वो एक्सपर्टीज़ हासिल करी हुई है और आपकी कंपनी को परफेक्ट वो डिलीवर करेगी सर्विस और आप अपना मेन काम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल को हमेशा याद रखिए कि आपका मेन फोकस, मेन टारगेट अगर आपका अपनी जॉब को बचाए रखना है, एग्जिस्टिंग जॉब को, और साथ में मुझे एक ऐसा काम करना है जो कि आ, मतलब अगर मैं खुद करने लगूंगा ना तो मुझे पूरा उसके अंदर घुसना पड़ेगा, पूरा स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, पूरा समझना पड़ेगा, बेसिक से लेकर एडवांस तक मुझे Japanese language कैसे सीखनी है, कैसे उसको डिवाइड करना है, कौन कौन से सेक्शंस होते हैं, किस तरह से एग्जाम को अपीयर करना है। तो अगर ये सारी इन्फॉर्मेशन आपसे गैदर नहीं हो पा रही, या फिर आप गैदर तो कर लिया, आप उसको करना भी तो है, डेली आपको पढ़ना है, डेली आपको स्ट्रक्चर बनाना है, कैसे मैं आ, मतलब कितने घंटे निकालूंगा एक दिन के, कितने दिनों में या कितने महीनों में मैं एक लेवल को पार कर पाऊंगा। तो ये सारे क्वेश्चंस को अगर आप नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं तो आप इसको आउटसोर्स कर दीजिए। <clears throat> कहने का क्या मतलब है, आज ही जाकर देखिए Nihongomax dot com. Nihongomax dot com actually उन्हीं लोगों के लिए, उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए बनाई गई है जो कि ना पूरा स्ट्रक्चर्ड वे में पढ़ना चाहते हैं, लेकिन ऑब्वियसली मतलब स्ट्रक्चर्ड वे से ही पढ़ाई होनी चाहिए, लेकिन वो कर नहीं पाते हैं क्योंकि वो है नहीं उनके पास। तो सबसे पहली बात कि सबसे बड़ी स्पेशलिटी Nihongomax dot com की ये है कि n5 से लेकर N1 तक, बिल्कुल ज़ीरो से लेकर बिल्कुल एंड तक आप एक स्ट्रक्चर्ड वे में स्टेप बाय स्टेप पढ़ सकते हैं। इसके लिए आपको खुद कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, वहीं पर आपको बना बनाया स्ट्रक्चर्ड वे में सब कुछ मिल जाएगा। जैसे आप एक इंस्टीट्यूट में जाते हैं, यानी कि एक तरह से आपने उसको आउटसोर्स कर दिया कि भाई मुझे आप पढ़ाओ, सारी जिम्मेदारी आपकी है, मुझे आप जो जो बोलोगे मैं करूँगा, और मुझे इतने महीनों में, जैसे तीन महीने, छः महीने, एक साल में मुझे एक सर्टिफिकेट मिल जाए और साथ के साथ सर्टिफिकेट के साथ मेरी एबिलिटी भी बन जाए कि मैं उसको दिखा के कहीं पर जॉब ले पाऊँ। तो इसी तरह से nihongomax डॉट कॉम से आप अपने आप को रिलीव फील कर सकते हैं कि मैंने तो आउटसोर्स कर दिया, आपके सिर्फ 500 पर मंथ का चार्ज या फिर वन थाउजेंड रुपीज़ का थ्री मंथ्स का चार्ज, इस तरह से ही आपको चार्ज देना पड़ेगा, जो कि इंस्टीट्यूट से बहुत कम चार्ज है। तो आप के लिए टिप नंबर वन सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जॉब करते करते आप ऐसा नहीं कर सकते कि मैं अब इंस्टीट्यूट भी जा रहा हूँ, इंस्टीट्यूट ने कुछ होमवर्क भी दिया है, मैं वो भी कर रहा हूँ, और मुझे पता नहीं कि इंस्टीट्यूट में भाई दो क्लासेज हैं, तीन क्लासेज हैं, और मुझे वो होमवर्क भी कंप्लीट करना है और वो मुझे कब करना है, ठीक है। तो nihongomax डॉट कॉम के साथ आप अपना एक पूरा शेड्यूल बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए आधे घंटे का ही टाइम है मेरे पास, ठीक है, जॉब करने के बाद, क्योंकि मैं थक भी जाता हूँ, मुझे रिवीजन भी करना है, तो आधे घंटे ही मैं इसके ऊपर दे पाऊँगा और बाकी का आधा घंटा मैं रिवीजन करूँगा या फिर इसी पर जो दिया हुआ है इसी को दोबारा सुन लूँगा, ठीक है। तो वो आपका आधा घंटा या एक घंटा डेली का तो लगेगा, लेकिन उसमें आपको ना ये बाकी के दिन में ये नहीं सोचना कि मुझे अब Japanese language में क्या करना है, क्यों पढ़, मतलब कैसे गैदर करना है मटेरियल, उस मटेरियल को किस तरह से फॉलो करना है। तो पहला ये जो पॉइंट है ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आपको ये लग रहा हो कि मैं अपने प्रोडक्ट को बेच रहा हूँ या मैं आपको एक तरफ, एक ही तरफ डायरेक्ट कर रहा हूँ, तो पहली बात तो हाँ थोड़ा सा मैं ऐसा कर रहा हूँ, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग वर्थ है अगर आप सच में इस चीज़ को टेस्ट करके देखिए। शुरू की क्लासेस जो कि फ्री है उनसे टेस्ट करके देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं टिप नंबर टू की। ये स्पेसिफिकली मैंने सोचा है उन लोगों के लिए जो Japanese की जॉब कर रहे हैं। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है और बहुत अच्छा आपके लिए पॉजिटिव बन सकता है कि अगर आपने अगर बेसिक Japanese language जैसे कि एन फोर या एन थ्री तक की लैंग्वेज को सीख के जॉब ले ली है Japanese language में, तो ये आपके लिए बहुत बड़ा पॉइंट खुद ही बन जाएगा। आप देखिए, आप अपने इस टाइम को भी अपनी पढ़ाई के ही एंगल से यूज़ करिए। अगर आपने nihongomax डॉट कॉम से एक भी सेंटेंस सीखा है तो उस सेंटेंस को ऑब्वियसली, मतलब मान लीजिए आपका एन थ्री लेवल है तो आप एन टू या एन वन की ऊपर की ही पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक है। तो उस सेंटेंस को आप जाके, या मैं कहूँगा तीन चार सेंटेंसेस को जाके आप वहीं पे पूरी तरह से अप्लाई करने की कोशिश करिए। इतना तो हमें अकल आई जाती है कि हमारा डेली मेल कम्युनिकेशन क्या होता है, वर्बल कम्युनिकेशन क्या होता है, इसमें मैं अपना सीखा हुआ सेंटेंस कैसे लगा सकता हूँ। डेफिनेटली मेरे साथ भी ऐसे हुआ, हर किसी के साथ भी ऐसा ही होता है कि Japanese language यूज़ करके जब आप Japanese लोगों को कुछ बोलते हैं एडवांस में, तो वो या तो उसका रेक्टिफाइड वर्जन या फिर उसको यूज़ किया हुआ एक नेक्स्ट सेंटेंस, ठीक है, जो कि आपकी अगेन बहुत बढ़िया पढ़ाई बनता है, वो आपके ऊपर डालते हैं और वो आप, वो आप सीखते हो। वाह, मुझे तो एक तो वैलिडेशन मिल गई, दूसरी बात मुझे इस, इससे भी अच्छा एक एक्सप्रेशन मिल गया सीखने का।
जो कि आपको एम्पल सेंटेंसेस, बहुत सारे सेंटेंसेस मिल जाएंगे nihongomax डॉट कॉम पर। तो ये सेकंड टिप जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो Japanese language में काम कर रहे हैं और Japanese language को और एडवांस सीख के और अपनी जॉब को तीन महीने, चार महीने या छः महीने में ही हाईफाई बनाना चाहते हैं। फिर किसी दूसरी कंपनी में, देखिए पैकेजेस की बात भी मैंने आपको कई बार बताई है कि आठ लाख नौ लाख के पैकेजेस को बारह लाख चौदह लाख पंद्रह लाख बनाने में स्टूडेंट सिर्फ छः महीने लगाते हैं अगर वो स्मार्ट हैं, क्लेवर हैं। और अगर आप स्मार्ट क्लेवर नहीं हैं, जो कि मैं जानता हूं आप हैं क्योंकि आप मेरा वीडियो को इतनी देर तक आपने देख लिया है, तो समझ जाइए कि आप nihongomax डॉट कॉम को यूज़ करके तीन महीने में ही वो काम कर सकते हैं। अभी अभी टेस्ट करके देख लीजिए। चलिए बात करते हैं फाइनली टिप नंबर थ्री की। ये थोड़ा सा मुश्किल पॉइंट है उन लोगों के लिए जो Japanese language में जॉब नहीं कर रहे हैं लेकिन Japanese language में आ, सीख के जॉब करना चाहते हैं, Japanese language को सीख के जॉब करना चाहते हैं Japanese language से रिलेटेड, ठीक है। तो <clears throat> इसका कोई भी कारण हो सकता है, जैसे कि आ, उनकी सैलरी काफ़ी कम है, जो Japanese language में काम करके सैलरी काफ़ी हाई हो सकती है, बढ़ सकती है, ये भी टारगेट हो सकता है। या फिर पहले से उनको Japanese language में इंटरेस्ट है, जो कि काफ़ी स्टूडेंट्स हैं हमारे पास इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, IT, IT engineering, तो वो Japanese language को काफ़ी एक अच्छा करियर मान के पढ़ते हैं। और जब हम उनको गाइड करते हैं कि आ, किस तरह से आप इसको तेज़ी से कर, कर सकते हैं, तो वो और भी ज़्यादा मोटिवेटेड होके पढ़ते हैं और फिर वो सक्सेस को अचीव करते हैं। मोटिवेटेड रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके पास एक ऐसा मटेरियल है ना जो बिल्कुल ही मतलब प्रॉपरली डिवाइडेड नहीं है, प्रॉपरली उसके सेक्शन नहीं बने हुए, जैसे Dokkai ही करता जा रहा हूँ मैं, chokai ही करता जा रहा हूँ मैं, वोकेबलरी ही करता जा रहा हूँ, कांजी करता जा रहा हूँ, तो क्रैश हो जाता है, ठीक है। तो आपको एक तो डिवाइडेड स्ट्रक्चर्ड वे में पढ़ने की ज़रूरत है, और वही मैं कहूँगा कि दिन का सिर्फ आधा घंटा या एक घंटा पढ़ने की ज़रूरत है। अगर दूसरी जॉब है भी तो कोई बात नहीं, आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा। मैं ये तो नहीं कहता कि Japanese language वाली जॉब के बराबर ही आप सीख के आगे बढ़ सकते हो, ऐसा कहना तो ठीक नहीं होगा, आपको टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन यही है कि मोटिवेशन आपकी बनी रहेगी अगर आपके पास एक स्ट्रक्चर्ड मटेरियल है। मैंने पूरी पूरी मेहनत करी है आपको ये शुरू से बताने की, बिल्कुल ज़ीरो से, बिल्कुल ए बी सी डी से बताने की कि Japanese language को बहुत धीरे धीरे बहुत डिटेल्ड वे में समझाने की कोशिश करी है, तो आप उसका ज़रूर ज़रूर फ़ायदा उठाएं। आपको डेफिनेटली अपने पैसे जो है वो वर्थ लगेंगे कि मैंने वर्थ स्पेंड किया है। तो ये था टिप नंबर थ्री। कोई बहुत बड़ी साइंटिफिक नॉलेज, बहुत कोई टेक्निकल, मैंने तो ऐसा कुछ भी आपको आ, मतलब बहुत मुश्किल कोई चीज़ तो नहीं बताई है, लेकिन यह है कि इसको याद ज़रूर रखिए, क्योंकि मोटिवेटेड रहने के लिए ना दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एक तो हर बॉल पे छक्का नहीं मारना है, क्योंकि अगली बॉल पे आउट हो जाओगे आप, ठीक है। यानी कि एक दिन में मैंने जॉब भी कर ली और तीन तीन चार चार घंटे पढ़ाई भी कर ली, वो भी गलत है। और बिल्कुल हर बॉल पे ज़ीरो रन भी नहीं बनाना है, क्योंकि फिर आपको लगेगा कि मेरा तो कुछ भी आगे नहीं बढ़ रहा है तो मैं अब एफर्ट ही क्यों करूँ, मैं कुछ और ही करता हूँ, ठीक है। तो आपको बिना सोचे समझे कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, कितना आगे बढ़ रहा हूँ, आपको हर बॉल पे एक एक रन बनाना है, यानी कि आपको हर दिन सिर्फ आधा घंटा या 45 मिनट इसको देना है। रिवीजन भी आप वहीं पर कर लीजिए, इसके अलावा कुछ भी मत करिए, कुछ भी, और छोड़ दीजिए, यानी कि आउटसोर्स कर दीजिए। ये मत सोचिए कि मेरा कितना कोर्स हो रहा है। आप अपने आप ही देखेंगे कि 3 महीने या 4 महीने या 6 महीने बाद आपको पूरी पूरी तरह से कॉन्फिडेंस आ चुका है और आपका जो आ, अब जॉब शिफ्ट करने का गेम है इसको आप जीतने वाले हो। Thank you so much, all the best.